Hi everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके जीवन में, ठीक है, बहुत ही पॉजिटिव बिगिनिंग, ठीक है, एक नई शुरुआत क्या होने वाला है। So of course a new start is going to come in your life. Definitely timeless collective for all zodiac signs and it is a general prediction. ठीक है, तो आज का जो स्केच है, ठीक है, कैंडल वैक्स प्रेडिक्शन होगा स्केच के ऊपर। तो आज का जो स्केच मैंने बनाया है वो है मिरर। मिरर आप जानते ही हो, ठीक है, दर्पण जो है वो हमारे जो विश्व है, जो हमारे यूनिवर्स है, उसको रिप्रेजेंट करते हैं। जिस तरह से हमारा कर्म होता है उसी तरह से रिफ्लेक्शन वही हमारे पास लौट के आते हैं। ठीक है, तो हम देखते हैं कि क्या आपके पास वापस आने वाला है, क्या ऑफ कोर्स होने वाला है, आपके कर्मों के जो फल है वो आपको क्या मिलने वाला है, and definitely the new beginning in your life. So let's start it guys. और ये जो मिरर है, ऐसा माना जाता है बहुत ज़्यादा मिरर्स अपने घर में बिल्कुल रखने नहीं चाहिए, बिकॉज मिरर्स वो वर्ल्ड मतलब आउटर वर्ल्ड मतलब स्पिरिट को, स्पिरिट वर्ल्ड को ही इंडिकेट करते हैं। और डेफिनेटली यहाँ पे क्या है, और जब मैंने स्पिरिट वर्ल्ड बताया यहाँ पे, तो यहाँ पे कुछ कलरिंग चेंज हुआ है स्क्रीन पे ऊपर। <laughs> Okay, there is no issue, अच्छे स्पिरिट्स होंगे, सुन रहे होंगे, no problem. So let's start it guys. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स है उनके ज़िंदगी में क्या खूबसूरत पल आने वाले हैं एंड डेफिनेटली क्या होने वाला है उनके ज़िंदगी में। और लास्ट में क्या करेंगे हम कार गाइस, यहाँ पे जो है ना कार्ड्स जो मैंने बनाया है hand written, I do think so it's better to shuffle in front of you and then I will speak. Okay, so let's see, let's find out. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction. मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में क्या नई शुरुआत होने वाला है। I do think so angel guards आप लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं एंड डेफिनेटली वो आपका कभी भी बुरा नहीं होने देंगे, कभी भी नहीं। और बहुत सारे लोग ऐसे आ, मौके आपकी ज़िंदगी में आए होंगे या इन फ्यूचर आ सकते हैं जहाँ पे किसी ने हथियार से आपको तो पराजित कर दिया है, अपने बातों से हो, अपने एक्शन से हो, अपने धोखेबाजी से हो, अपने बेवफा से हो, लेकिन वो जीत कर भी हार ही जाएंगे।
Because the situations are showing like that कि अगर आपको लग रहा है कि कोई छल कपटता से जीत सकता है, लेकिन वो जीत के भी उसको कभी भी चैन नहीं आएगा, because you know that. Okay, I do think that it has already happened in your life, already हो चुका है आपकी ज़िंदगी में। यहाँ पे देखो merging of the two souls, यहाँ पे देखो divine masculine divine feminine, merging of two souls यहाँ पे है। ब्यूटीफुल एनर्जी। आप अपने ज़िंदगी में वो ताज उन्हीं को पहनाएँगे जो उसके लायक हो, जो हकदार हो उस, उस चीज़ का, ठीक है। इतना दिन जो आप करते आए हैं, आपने जज किया है ऑन द बेसिस कि वो सामने, आपके सामने क्या, ठीक है, स्टेटमेंट्स देते हैं, लेकिन धीरे धीरे आपकी इंट्यूशन, आपकी साइकिक एनर्जी, आपके अनकॉन्शियस लेवल, ठीक है, ये ज़रूर आपको देखिए हेल्प करेंगे, सहायता करेंगे जानने में कि who is the right partner for you. And definitely आप गलत स्टेप कभी भी नहीं लेंगे। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है this is an extension, like मतलब आप, मतलब यहाँ पे देखो तीन हो रहा है दो से, तो कहीं ना कहीं पे मुझे दिख रहा है कि एक फैमिली जो लेगेसी छोड़ रही है, मतलब क्या है ना, आप अपने पूर्वजों से बहुत कुछ सीख रहे हैं, वो पास ऑन का हो रहा होगा नेक्स्ट जनरेशन्स तक, और बहुत ही खूबसूरत एनर्जी मुझे यहाँ पे मिल रहा है। Beautiful energy, it's like the ten of cups energy कि जहाँ पे एवरीवन इज हैप्पी, चाहे उनके धन दौलत लेके हो, चाहे आ, उनके सुख समृद्धि हो, यहाँ पे आपको वो मिल रहा है। Okay, some of you are going to get news regarding pregnancy और कंसीविंग ऑफ कोर्स, ठीक है। यहाँ पे देखो एक बोट आ रहा है उल्टा साइड से, ठीक है, तो कहीं ना कहीं पे आपके ज़िंदगी का जो सफ़र है वो यूँ ही चलता रहेगा। और जैसे एंड डेस्टिनेशन पे एक आइलैंड पे जाके रुकता है वो शिप, या कहीं ना कहीं पे जाके रुकता तो है ही वो, हमेशा तो चलते चलता वो नहीं रहेगा वो। So of course you are reaching your destination. अगर मैं इस बात को बोलूँ तो बहुत सारे लोग फॉरेन कंट्रीज, डिस्टेंट लैंड्स, मतलब आपके देश से बाहर, आपके मुल्क से बाहर, आपके टेरिटरी से बाहर, आपके स्टेट से बाहर, बहुत अपॉर्चुनिटी के साथ है, ठीक है, बहुत ही एक, एक कॉन्क्रीट जॉब ऑफर के साथ, ठीक है, एक वीज़ा के साथ, ठीक है, स्पॉन्सरशिप के साथ आपको रेस्पेक्ट दिया जाएगा, आपको उस जगह पे इनवाइट किया जाएगा कि आप उस जगह पे आके कुछ बोले, कुछ एक्सप्लोर करें, कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। आपको वो प्लेटफॉर्म मिलेगा अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए। So I do find it's all about happenings not only in your country but all around the world. यहाँ पे मुझे दिख रहा है कुछ लोग, अगर आप ब्राइट स्टूडेंट्स है ऑलरेडी, ठीक है, और अगर आपके दिलचस्प है बहुत ज़्यादा एजुकेशन सेक्टर्स में, तो कहीं ना कहीं पे आपको वो चांस मिल ही रहा है to participate in international level competitions, ठीक है, not national level but also international level. Sorry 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 sorry, it happens like that sometimes. और देखते हैं कि क्या आ रहा है। मतलब जैसे होता है ना कि एकेडमिक्स लेवल पे आप कोई भी वहाँ पे बहुत सारे स्कूल से, बहुत सारे यूनिवर्सिटी से पार्टिसिपेट कर रहे हैं and you are also there, ठीक है, और कॉन्फ्रेंस हो रहा है या कहीं ना कहीं पे ब्रिलियंट स्कॉलर्स के, ठीक है, तो उस तरह से कॉन्वोकेशन हो रहा है। Maybe you are getting your award और डिग्री फ्रॉम डिफरेंट कॉलेज। कुछ लोग शायद पास आउट के बाद मुझे दिख रहा है यहाँ पे सोच रहे हैं, बिकॉज अगेन यहाँ पे मुझे फुल कार्ड यहाँ पे नज़र में आ रहा है कि समवन इज वॉकिंग टुवर्ड्स, तो कहीं ना कहीं पे फॉरवर्ड जा रहे हैं। So I do find like आप सोचोगे नहीं मुझे अकेला ही हैंडल कर लेने चाहिए, ना कि मुझे किसी के ऊपर डिपेंड होने चाहिए, ना कि मुझे I should not do job, job मेरे लिए सूट नहीं करेगा। So it's better to do something else, to start your own, ठीक है, उस तरह से आपको लगेगा। कुछ समय के बाद आपको लगेगा कि नहीं मुझे अपना ही कर लेने चाहिए, because I have my own talent, ठीक है, मुझे अपने ही आइडियाज़ से बहुत बड़ा कुछ करने चाहिए, इस तरह से। लेकिन आपको कुछ समय के बाद कुछ ऐसे सपने आ सकते हैं जहाँ पे आपको लग सकता है कि आ, नहीं मैं तो पराजित हो जाऊंगा, या तो मैं तो पराजित हो जाऊंगी, I will get defeated, I will lose the competition, ठीक है, बट ऐसा नहीं है, वो सिर्फ आपका एक वहम होगा, ठीक है। जिस तरह से ब्रेन जो है वो ट्रिक्स खेलती रहती है उसी तरह से, बट ऐसा कुछ नहीं है। But someone is trying to hold you, कोई ऐसा आपके जो इंडिपेंडेंस लेवल है, आपके जो आज़ादी है वो छीनने की कोशिश कर रहा है, ठीक है, और उसको आप जितना अलाउ करोगे वो और करेंगे। Maybe your partner, maybe your parents, whoever be it is, ठीक है। मुझे नहीं लगता है आपके पेरेंट्स, बट मुझे लगता है कि ऐसा कोई जिनको आप बेहद बहुत ज़्यादा ही अपने आप से भी ज़्यादा भरोसा करते हैं।
सो उस तरह की घटनाएं को आप प्लीज़ अलाउ ना करें, because they will limit okay your goals and ambitions. So please be aware of that. आपको लग सकता है कि इस कंपटीशन में मैं हार सकता हूँ, मैं हार सकती हूँ, मेरा जीत नहीं भी हो सकता है, बट लास्ट मोमेंट में आके अगर आप बोलते कि नहीं मुझे किसी में भी इंटरेस्ट नहीं है, मुझे पार्टिसिपेट नहीं करना है, मुझे कुछ भी नहीं करना है, मैं अगर इसमें अगर मैं इंक्लूड हो जाती हूँ तो मैं वहाँ पे ज़रूर फेलियर होंगी, तो तो आप फेलियर होंगे, ठीक है। तो आपको बोला जा रहा है कि ऐसा सिचुएशन या मौका आ सकता है जहाँ पे लास्ट मोमेंट में, ठीक है, आपको लग सकता है कि हम क्विट कर दें। No, you should not quit, ठीक है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि आप बहुत ही अनोखे हैं, क्योंकि देखो ऐसा होता है ना कि बहुत पुराने गांव में जिन जिन्हाँ पे अभी भी पुराने बहुत ज़्यादा ख्यालात हैं, अगर किसी को भी वो कुछ अजीब देखते हैं ना, ठीक है, ऐसा होता था बहुत पहले भी, ठीक है, कि उनको अटैक करने की कोशिश करते थे क्योंकि उनके उनके ही जैसे नहीं दिखते थे या उनके ही आचार या आचरण जैसा नहीं होता था। अभी तो everyone is connected with a mobile phone, internet, ठीक है, तो बहुत दूर दूर तक चला गया है। तो अभी ये सब कुछ चीज़ सुपरस्टिशन मतलब अंधविश्वास बहुत कम हो गया है, ठीक है। बट उसी तरह से है ना कि आप कुछ न्यू आइडियाज़ दोगे, ठीक है, और ऑलरेडी वहाँ पे कुछ ग्रुप है ऑलरेडी आपके ऑफिस में, आपके मे बी कहीं पे भी हो वर्क प्लेस में, और आपके आइडियाज़ बहुत ही यूनिक होने के वजह से शायद उसको अपोज किया जाएगा क्योंकि उनको लगेगा ये क्या है, ठीक है। सो you should stay, ठीक है, स्ट्रॉन्ग, नहीं मेरे आइडियाज़ ही यहाँ पे इम्प्लीमेंट होंगे। So if you can do that it would be a great benefit. लेकिन अगर आप अपने आइडियाज़ को हटा लिए तो कोई उसका और जगह पे रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। अगर आपको अभी अपॉर्चुनिटीज़ मिल रहे हैं कोई जगह पे ज्वाइन करने का, so just join it, otherwise ये किसी और से रिप्लेस हो सकते हैं। ओके, और देखते हैं यहाँ पे। Some of you need to take rest a lot, क्योंकि इधर तो आप बहुत ज़्यादा समय, थोड़ा सा आप रेस्ट ले लो या आप अपने हेल्थ चेकअप करा लो या आप कोई ऐसे जगह पे विजिट करो जहाँ पे थोड़ा सा सन्नाटा हो, ठीक है। You should visit any type of like What I can say any public area जहाँ पे थोड़ा सा शांति हो, ठीक है, forest areas you can visit a lot, but take care of yourself, क्योंकि आप बहुत प्रेशर्स लेके ना आपको लग रहा होगा बहुत ही प्रेशर है, ठीक है। हो सकता है कि आपके मम्मी पापा प्रेशर दे रहे हैं मैरिज का, आपका वहाँ पे प्रेशर चल रहा है वर्क प्लेस में, स्टडीज़ का प्रेशर है, मे बी घर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, राइवलरी है, तो इसमें आप सैंडविच हो रहे हैं बेसिकली। बट आने वाले समय में अगर ये सब कुछ चीज़ कंटिन्यू रहेगा so maybe you get stressed, ठीक है, एग्जॉशन हो सकता है आपका, उससे आपके हेल्थ इफेक्ट होंगे ही होंगे। तो इससे ज़्यादा आप अभी से प्रिकॉशन लें तो बेटर रहेगा। एंड हैप्पी एंडिंग्स मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ बार बार, जिस तरह से ऐसा माना जाता है कि हमारा लक हमेशा ही हमें फेवर करे ऐसे ज़रूरी नहीं है, बट जब फेवर करेगा तब ऑफ कोर्स बेहतरीन से बेहतरीन मौके हमें मिलेंगे। सो, मुझे लग रहा है आपको वो मौके मिलने वाले हैं। The time has come already for many people, the divine timing आप बोल सकते हैं। और मुझे ये भी एक सोल्यूशन दिखाई दे रहा है, जितना आप देखिए प्रकृति को, ठीक है, इस मदर नेचर को आप जितना प्यार करोगे उतना ही आपका भला होगा। जिस तरह से माँ को प्यार करने से माँ हमेशा चाहती है कि अपने जो बच्चे हैं उसका प्रोटेक्शन देना, ठीक है, चाहे वो उनको प्यार करे या ना करे। So mother earth is also like that. If you love, if you don't love also, mother earth will always take care of you. तो यहाँ पे भी इस तरह से है कि अगर आप इस प्रकृति के लिए, इस यूनिवर्स के लिए कुछ करें तो it's better that you get back more in return, ठीक है। ओके, बहुत सारे लोग रियल एस्टेट बिजनेस में, मशीनरीज, ठीक है, ज्वेलरी, आर्ट्स, डिज़ाइनिंग, ठीक है, उस तरह के फील्ड में जाएँगे। एंड मैंने आपको जैसे पहले ही बता दिया था कि आप कुछ ही समय के बाद, ठीक है, ऐसे पर्सन के साथ आपका मुलाकात होने वाले हैं जो डिज़र्व करते हैं आपका प्यार को, आपके भरोसे लायक होंगे एंड आपके ट्रस्ट कभी भी नहीं तोड़ेंगे। हम्म, देखो बार बार intersection of two people. So I do think so कि you are going to have a better future. And कोई फेमिनिन uh, एनर्जी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सपोर्टिव होते दिखाई दे रहा है यहाँ पे। एंड आई डू फाइंड कि यहाँ पे the letter Y, okay, X, okay, H, T, U, N is very important. Okay, जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे maybe you will be eating something related to you can say mushroom और something I don't know but I felt ठीक है? ये आपको मन करेगा कि कुछ मशरूम का कुछ डिश बनाए या खाया जा सकता है। Okay I don't know but I felt so let's see cosmic guidance आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट ठीक है, वो आपको कॉस्मिक मतलब क्या होता है? वो होता है हमारी जो, जैसे हम कुछ चीज़ें हैं जो आउट ऑफ़ द वर्ल्ड है, जिसको हम देख नहीं पाते आउटर वर्ल्ड उसका गाइडेंस आपको मिलता जाएगा। That is equivalent to psychic guidance ठीक है? इक्वल है। जैसे साइकिक गाइडेंस हमें मिलता है उसी तरह से। Melodramatic person maybe universe आपको बोल रहा है कि आप बहुत ज़्यादा मेलोड्रामेटिक है, बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन है कि इधर तो आप बहुत ज़्यादा अपने ही इमोशंस को शो कर देते हैं और लोग फ़ायदा उठाते हैं, या आपके सामने कोई ऐसे इंसान आ सकते हैं जो थोड़ा सा ओवर ड्रामेटिक हो, ठीक है? जो आपको बोले, नहीं, हम तुमसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं, हम तुम्हारे लिए मर मिटने के लिए भी तैयार है, ठीक है? उस तरह से। ओह shape shifter and discernment is needed देखो, आपके पास चॉइसेस होंगे ऑप्शंस होंगे सो आपकी जजमेंट वहाँ पे चाहिए। सपोज़ आपको दो दो बिज़नेस ऑप्शंस मिल रहे हैं, दो दो करियर ऑप्शंस में भी जॉब में भी आपको बोला जा रहा है कि आप करियर आप, आप जॉब भी कर सकते हैं और आप बिज़नेस भी कर सकते हैं, लेकिन आपको जजमेंट आप क्या कर पाओगे, ये आपकी जजमेंट वहाँ पे चाहिए। या आप ऐसे एग्ज़ाम्स देने वाले हो जहाँ पे एनालिसिस रीजनिंग ठीक है, जिस तरह से नेशनल लेवल एग्ज़ाम्स मैंने दिया था उसी तरह से कोई रीजनिंग स्किल्स वहाँ पे चाहिए होता है, ठीक है। Shape shifter shape shifter generally वो होते हैं जो अपने आ, जो फिजिकल एग्जिस्टेंस है, मतलब जो एक्चुअली में दिखना देखना होता है वो बदल जाता है, उनका रूप बदल जाता है। सो, यहाँ पे शेप शिफ्टर अगर हम आ, उस तरह से देखें कि कुछ लोग आपके आसपास होंगे जो शेप शिफ्टर ही है, मतलब क्या है ना, जैसे जैसे सिचुएशन है वैसे वैसे वो लोग बदल जाते हैं, तो इनसे आपको दूरी बना के रखना पड़ेगा। अभी शेप शिफ्टर का मतलब ये भी होता है कि यू मीट सर्टेन पीपल और सर्टेन एंटिटीज कि जो अपने रंग रूप बदल देते हैं। मैं नहीं बोलूँगी कि they are ghost और समथिंग, बट मे बी, ठीक है, मतलब आप जान लो ये लोग अपने रंग रूप बदल देते हैं, ठीक है, उस तरह से।
Last, demonic manipulations. Okay, so yes, I do feel like shape shifter और डेमोनिक मैनिपुलेशंस यहाँ पे इस तरह से है कि कोई स्पेल्स कर रहे हैं, मे बी बैड स्पेल्स, ठीक है, तो थोड़ा सा आपको अवेयर रहना पड़ेगा। You have to take some kind of protection, okay. और आपको कुछ नहीं, आपको रिचुअल्स, आपके जो इष्ट देवता है उनका आपको हमेशा ही उनके प्रोटेक्शन में रहने चाहिए। आपके गुरु है तो उनके प्रोटेक्शन में आपको रहने चाहिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि कोई कर रहा है या आने वाले समय में कोई कर सकता है, जिसको आपको सबसे ज़्यादा ऊपर भरोसा होगा वो कर सकते हैं। Maybe, maybe not, but something is definitely going to happen. मैं किसी को डरा नहीं रही हूँ, but it is for not for all people. General predictions में कभी भी ऑल पीपल पे और डेफिनेटली एप्लीकेशन नहीं होता है, बट येस टू सम, ठीक है। तो आप सावधान रहिएगा, बाकी सब कुछ सही है, ठीक है। Everything is going in a positive है जो मुझे दिखाई दिया। So this is all about today's reading. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys, and love you lot, and take care of yourself. Thank you.